जीला गुर्दासपूर में नए बने सरकारी मेरिटोरियस स्कूल के बच्चे पिछले कुछ दिनों से लगातार बिमार हो रहे हैं रोज पाच से साथ बच्चों को होस्पिटल लाया जाता है देर रात भी कुछ बच्चों को गुर्दासपूर के सरकारी अस्पता लाया गया जिनको सिर में काफी दर्थ था लेकिन इलाज के कुछ समय बाद ही ठीक हो गए लेकिन एक की हालत काफी खराब थी दॉक्टर भी इस बिमारी का पता नहीं लगा पा रहे आखिर बच्चों को क्या हुआ है बिमार होने वालों में सभी लड़किया है जो की पल्स एक और पल्स दो की क्लास में पढ़ने वाली है इस सारे मामले में जब बच्चों के माता-पिता से बात करनी चाही तो किसी ने भी खुल कर जानकारी नहीं दी बच्चों को अस्पताल में लेकर आई महिला गार ने बताये कि अचानक इन बच्चों की हालत बिगरने लगी तो इन चार बच्चों को लेकर अस्पताल आ गई दाटराओं लोगी काना होने बच्चान बच्चे मारें लाक दाटराने ट्रीटमन्ट किता अप्नाऊं इन बच्चे हालती दूडी दी गज्राण एपन्च बच्चे जड़े आयो है एक मुनेथ लेक आयो बच्चे जड़ी आए ईन बच्चे जड़ियान , मैरी टो इस्पल् इन्होंनों पाइच्छिन पेरा दिद्धे हैं जड़े करके थोड़ी दो चार बच्छी जड़ी है उस्टेबल होगी एक पची है भी अगे बड़ाद कर रहा है मेरे दमाद विच में प्राउलम हो रही है तो में उसेतर का बूरी है ये इस ता कारण है तक नहीं बदा लगया स्वेरे पकी ना तेस्ट बेरा रहा कि फिरो ता कारण जड़ा वो पता की पर जाएगा भी क्यों हो रहे हैं तो कल भी एही मेरिकुलिय स्कूल तो कल भी 6-7 बच्चे कल भी आये सके सेम इन्हें प्राउलम जड़ी है एप प्राउल कुलिए पं़ारी हो दिए ये इन्हों अभा एंजाइटीन दोस जो खनें है मो लो तक देखं दे खंदे और क्लीनिक ली देखं दे ना लगए आधे लगए अजाइटीन दोसेज दे विजम टेगे तो लिए इन्हों अपर चालो करती है तो आज नु एक दाहल कर ले आए तेखले चार बच्ची हैं जड़ी है स्टेबल की पियां एक बच्ची हजलेगी राइस्टेबल रेगी